गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आपको uh, नए वर्ष की uh, ढेर सारी शुभकामनाएँ और नए वर्ष के उपलक्ष्य में उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने भी आपको बिल्कुल तबीयत आपकी खुश कर दी है। नया कैलेंडर उन्होंने जारी कर दिया है। चौदह मई 2023 को इनका प्री एग्ज़ाम है। ध्यान रखिएगा, चौदह मई 2023 को यूपी पीसीएस का प्री एग्ज़ाम है और 23 सितंबर को 23 सितंबर 2023 को इनकी मुख्य परीक्षा है। यानी कि 14 मई से लेकर के 23 सितंबर के बीच में चार महीने का लगभग गैप आपको मिलेगा मुख्य परीक्षा की तैयारी करने के लिए। तो मेरा मानना है कि विद्यार्थियों, पूरी ताकत के साथ, जुनून के साथ लग जाइए और प्री परीक्षा को क्रैक करिए। और प्री परीक्षा के लिए अगर कोई मुझसे पूछे रणनीति क्या है तो प्री परीक्षा की सबसे महत्वपूर्ण रणनीति तो यही है कि लगभग लगभग ढाई से तीन महीने उसको समय देना होता है। कमर कस करके लगभग लगभग मार्च के महीने से तो हर हालत में ही लग जाना है आपको प्री परीक्षा के लिए। और इसके लिए आपको क्या क्या मटेरियल चाहिए वो मैंने आ, मैं आपको बता दे रहा हूँ। U.R.D का क्लास लेक्चर क्लास नोट्स और प्लस घटना चक्र जितने भी पुराना पूर्वावलोकन आता है घटना चक्र का तीस साल के पीसीएस का जो क्वेश्चंस आते हैं आप उनको देख लीजिए। U.R.D का लेक्चर U.R.D के नोट्स प्लस घटना चक्र इतना कर लेंगे तो यकीन मानिए आप दो सौ में 130 क्वेश्चन से ऊपर ले आएँगे। मैं आपको कट ऑफ़ भी बता दूँ, बहुत से लोग पूछते हैं प्री के लिए कितना कट ऑफ़ सेफ़ रहता है। अगर आप 150 क्वेश्चन जीएस के आते हैं और आपने निगेटिव निगेटिव हटा करके अगर आपने 90 कर लिया तो श्योर डन है कि आप मुख्य परीक्षा लिखेंगे। कट ऑफ़ तो जनरली सत्तासी, अट्ठासी के आसपास जाता है, लेकिन 90 क्वेश्चन अगर आपके हो रहे हैं तो आप निश्चित आप ये मान के चलिए कि मुख्य परीक्षा लिखेंगे। फिर आप कहेंगे, सर करंट अफेयर के लिए क्या करना चाहिए? तो करंट अफेयर के लिए मैं आपको बता दूँ कि प्रतियोगिता दर्पण से सबसे अच्छी मैगजीन प्रतियोगिता दर्पण आती है पीसीएस प्री परीक्षा के लिए। मन लगा करके छह महीने का करंट पढ़ लीजिए, आपका प्री के पच्चीस क्वेश्चन आते हैं, वो निकल जाएँगे। मैं आपको पूरा डिटेल बता दे रहा हूँ कैसे कैसे होता है। तो लगभग लगभग तेईस क्वेश्चन आपके पॉलिटी के आते हैं। तो पॉलिटी में आपको कुछ नहीं करना है, हमारी नोट्स ले लीजिए U.R.D के नोट्स मतलब, और घटना चक्र बीस साल का जो पूर्वावलोकन वो लोग देते हैं वो, और लक्ष्मीकांत तो पता ही है, वो किताब पढ़ लीजिए आपका काम हो जाएगा। दूसरा, भूगोल के करीब करीब मान के चलिए तेईस क्वेश्चन भूगोल के आते हैं तो भूगोल में भी सेम यही U.R.D का नोट्स प्लस घटना चक्र और महेश कुमार वर्णवाल पढ़ लीजिए। आपके तेईस तेईस छियालीस क्वेश्चन हो गया उस फिर इसके बाद ले लीजिए इतिहास। इतिहास में सबसे ज्यादा आधुनिक भारत आती है। आधुनिक भारत में भी U.R.D नोट्स प्लस घटना चक्र पूर्वलोकन जो तीस साल के क्वेश्चन है, और स्पेक्ट्रम पढ़ना हो पढ़ लीजिए, नहीं पढ़ना हो तो इतने से काम हो जाता है।
प्राचीन भारत और मध्यकाल के लिए विश्वास मानिए, आप घटना चक्र पढ़ लीजिए, U.R.D का नोट्स पढ़ लीजिए, आपका काम हो जाएगा। तो आपका हो गया तेईस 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 क्वेश्चन हमने बनाए, तो तेईस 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 तीन पार्ट हो गए। चौथे पार्ट में अगर हम बात करें तो इकोनॉमी आती है, इकोनॉमी करंट से जुड़ा हुआ टॉपिक आते हैं, तो आप करंट अफेयर पढ़ेंगे तो इकोनॉमी के भी आपका काम हो जाएगा। तो उसमें भी आप किताब मत लीजिए, सिर्फ हमारी नोट्स और घटना चक्र ले लीजिए, तो अच्छे से पढ़िए। विधिवत तेईस चौबीस क्वेश्चन आते हैं, वो भी आपके हो जाएंगे। करंट अफेयर के लगभग लगभग पच्चीस क्वेश्चन आते हैं, तो पच्चीस क्वेश्चन अगर आप करंट अफेयर के लेते हैं तो मैंने बोला प्रतियोगिता दर्पण चौदह मई को पेपर है, तो मई को छोड़ करके आप पिछले छह महीने का आप ले लीजिए, यानी कि अभी से नवंबर दिसंबर से चालू कर दीजिए पूरा करंट अफेयर। अभी से प्रतियोगिता दर्पण लेना चालू करेंगे तो तब तक के लिए आपका अच्छा हो जाएगा, तो करंट अफेयर हो जाएगा आपके लिए। यूपी जरूर पढ़ लीजिएगा, परीक्षा वाणी की किताब आती है बौद्धिक प्रकाशन की, यूपी उससे तैयार कर लीजिए। समय समय पर मैं आपको अपडेट देता रहूंगा कि कौन कौन से टॉपिक हैं वो कर लीजिए। जनगणना पढ़ लीजिए। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन। साइंस जरूर पढ़ लीजिएगा, साइंस में तो विश्वास मानिए घटना चक्र पढ़ लीजिए और U.R.D की नोट्स पढ़ लीजिए, उससे बाहर कुछ नहीं जाता। हमारे विद्यार्थी हर साल रेगुलर बैच से रेगुलर बैच से हमारे विद्यार्थी हर साल चार पांच विद्यार्थी नाम लाते हैं और लगभग लगभग उनके 100 110 के आसपास क्वेश्चन सही होते हैं। डेढ़ सौ में निगेटिव मार्किंग हटाने के बाद हमारे विद्यार्थी U.R.D के 100 से 110 के आसपास क्वेश्चन लगा देते हैं। रेगुलर बैच जो एक ऐसा बैच है जो आरओ लोअर और यूपीपीसीएस प्री के लिए डिजाइन किया गया है, साथ में सारे वनडे एग्जाम भी कवर कर लेता है, तो ये सारे एग्जाम के लिए वो कवर करता है। तो सी सेट के लिए सी सेट क्वालिफाइंग होता है, लेकिन उसको हल्के से मत लीजिएगा। बहुत बार देखा जाता है कि जीएस में अच्छा हो जाता है लेकिन सी सेट में अच्छा नहीं हो पाता है। तो सी सेट में देखिए पच्चीस क्वेश्चन मैथ के आते हैं, पच्चीस क्वेश्चन रीजनिंग के आते हैं, पच्चीस अगर पच्चीस पच्चीस अगर कहीं औसतन है, लेकिन अगर मुझसे पूछा जाए कि सर एग्जैक्ट बता दीजिए, तो पंद्रह क्वेश्चन मैथ, पंद्रह क्वेश्चन रीजनिंग, पंद्रह क्वेश्चन हिंदी, पंद्रह क्वेश्चन इंग्लिश और कंप्रीहेंशन के पच्चीस क्वेश्चन। अगर इतना भी आप कर लेते हैं, सौ क्वेश्चन आते हैं तो सौ क्वेश्चन जनरली अगर आप सिर्फ मैथ, रीजनिंग, हिंदी वाला पार्ट कंप्रीहेंशन भी कर लेते हैं तो आपके सिर्फ सत्तर क्वेश्चन के आसपास सही हो जाते हैं। तो ये रणनीति है आगे के लिए, कमर कस के तैयार हो जाइए और बिल्कुल तहलका मचा दीजिए। प्री निकलेगा तो मुख्य परीक्षा की तैयारी आराम से चार महीने में लग करके खूब आंसर राइटिंग करके आराम से हो जाती है। ठीक है, जय हिंद, जय भारत।